दिल्ली में G-20 शिखर सम्मेलन के बीच में हो रही लगातार बारिश ने मुश्किलें भी बढ़ा दी। दिल्ली में G-20 के सदस्यों की मेजबानी के लिए बनाए गए भारत मंडप से वीडियो सामने आया है, जो कि काफी वायरल भी हो रहा है। चारों तरफ इस मंडप में पानी ही पानी नजर आ रहा है। 123 एकड़ में फैला हुआ बनाने में इसे 2700 करोड़ का खर्च आया और इसी साल 26 जुलाई को इस कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन खुद Narendra Modi ने किए थे। लेकिन जब 20 से ज्यादा देशों के मेहमान पहुंचे थे तो वहां हल्की बारिश हुई और इस बीच में मंडप में पानी भर गया। और इस वीडियो को लेकर Congress और India के नेता तमाम शेयर कर रहे हैं, साथ में कई सवाल भी पूछ रहे हैं, साथ ये भी कह रहे हैं कि आखिर इसमें भ्रष्टाचार की बात हो रही है कि ये भ्रष्टाचार कौन किया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या ये जो वीडियो शेयर किया जा रहा है, इस वीडियो की सच्चाई क्या है? क्या सच में उस मंडप में पानी भर गया था? लेकिन इसे बताने से पहले आपको बता दें कि G-20 के लिए भारत मंडप तैयार किया गया और 2700 करोड़ रुपए इसमें लगाए गए। एक बारिश में पानी भर गया और इसे लेकर बहुत ही आलोचना भी हो रही। यूथ Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवासन बीवी ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा कि करोड़ों रुपए की लागत से G-20 के सदस्यों की मेजबानी के लिए बनाए गए भारत मंडप की ये तस्वीरें देखिए। साथ ही रणदीप सिंह सुरजेवाला ने भी एक्स पर ट्वीट कर लिखा कि लगभग 3000 करोड़ की लागत से बने भारत मंडप में आज बारिश के कारण हाल ये हो गया कि विकास तैरता हुआ दिखाई दिया। भगवान से प्रार्थना है कि आज दिन में यहां ज्यादा बारिश न हो, G-20 Summit सही सलामत पूरा हो जाए। मोदी सरकार ने गरीबों को तो पर्दे के पीछे ढक दिया, मगर कितनी भी शो शोबाजी करके अपनी करतूतों को नहीं ढक सकते। वैसे भी मोदी सरकार में कुछ भी इवेंट और उद्घाटन के बाद नहीं टिकता है। यहां इसके बाद Congress ने भी ट्वीट किया। Congress ने ट्वीट कर लिखा कि मोदी सरकार के इस भ्रष्टाचार के पीछे आखिर कौन है। इसके अलावा Congress के ही नेता Supriya Shrinet ने भी ट्वीट किए। Supriya Shrinet एक्स पर लिखती हैं, G-20 के लिए bharat mandapam बनाने के लिए 2700 करोड़ रुपए, जल निकाय का इंतजाम नहीं, एक बारिश ने तबाही मचा दी, मशीनों से पानी निकालने की कोशिश चल रही है, बारिश के अंतर्राष्ट्रीय देश विरोधी साजिश में शामिल है। कौन है ये भ्रष्ट लोग जो इतना पैसा झटक कर इतना घटिया काम करते हैं। लेकिन इसके बीच में एक फैक्ट चेक भी किया गया। पीआईबी फैक्ट चेक टीम ने ऐसे फैक्ट चेक किया और उसके बाद बताया कि यह जो बात वीडियो जो शेयर की जा रही है ये गलत है, मिसलीडिंग है। दरअसल जो वीडियो शेयर किया जा रहा है उसमें इतनी पानी नहीं भरी थी, पानी लगे, बारिश हुई, वहां पर पानी जमा हुए, लेकिन हल्के फुल्के पानी थी जिसे बढ़ा चढ़ाकर वीडियो को दिखाया जा रहा है। पंप के द्वारा पानी को तुरंत ही निकाल दिया गया था, वहां पे सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन वीडियो जो शेयर किया जा रहा है उसमें मिसलीड किया गया है। लेकिन इन सब के बीच में आपको ये बताते हैं कि आखिर bharat mandapam जो बना उसको बनाने में कितना खर्च हुआ और ये है क्या। bharat mandapam कन्वेंशन सेंटर को विशेष रूप से तैयार किया गया है, जिसको देश में होने वाले बड़े आयोजनों के लिए डिजाइन किया गया। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने 26 जुलाई को इसी साल किया था। bharat mandapam को एक राष्ट्रीय परियोजना के रूप में विकसित भी किया गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इसी साल 26 जुलाई को इस कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया था, जिसमें एक कन्वेंशन सेंटर, प्रदर्शनी हॉल और एक एम्फी थिएटर सहित आधुनिक तकनीक और, और सुविधाओं से ये मंडपम लैस है। यहाँ बहुउद्देशीय हॉल और प्लेनरी हॉल की संयुक्त क्षमता ऑस्ट्रेलिया में सिडनी के ओपेरा हाउस की क्षमता से अधिक है। सरकार ने एक बयान में यह भी कहा था कि इस कन्वेंशन सेंटर को बनाने में लगभग 2700 करोड़ रुपए का लागत लगी है और इस, उसके बाद ये तैयार हुआ। ये प्रमुख वैश्विक व्यापार गंतव्य के रूप में भारत की क्षमता को दर्शाता है। यह कन्वेंशन सेंटर लगभग 123 एकड़ में फैला हुआ है। bharat mandapam को भारत के सबसे बड़े एमआईसी यानी बैठक प्रोत्साहन सम्मेलन और प्रदर्शनियां स्थल के रूप में विकसित किया गया है। यह परिसर विश्व स्तर पर शीर्ष प्रदर्शनी और सम्मेलन परिसरों में से एक है। भारत के bharat mandapam भवन का वास्तुशिल्प डिजाइन भारत के समृद्ध परंपराओं से जुड़ा हुआ है। अब आप ये भी समझ लीजिए कि इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं और G-20 Summit भी हो गया दो दिन का। तो G-20 में उनतीस देशों का जुटान हुआ, चौदह खास मेहमानों में इंटरनेशनल संस्थाओं के सदस्य भी इसमें शामिल हुए। लेकिन सवाल ये कि G-20 सम्मेलन में भारत को मिला क्या, कितना पैसा खर्च हुआ और उससे क्या मिला। उनतीस देशों के नेताओं का जुटान और करीब 10 करोड़ डॉलर यानी इकतालीस सौ करोड़ रुपए का खर्च हुआ है, ये अनुमान लगाया गया है। इस बीच में, इस खर्च के बीच में एक सवाल ये भी बनता है भारतीयों के मन में कि पिछले साल G-20 की मेजबानी मिलने के बाद से भारत सरकार इसकी तैयारियों में जुट गई थी। पिछले साल इंडोनेशिया ने इसकी मेजबानी की थी। एक रिपोर्ट के अनुसार इसकी तैयारी को लेकर 50 से अधिक शहरों में करीब 200 बैठकों का आयोजन किया गया।
G-20 विश्व के 20 सबसे ताकतवर देशों का एक समूह है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आर्थिक, कूटनीतिक और पर्यावरण के मुद्दों पर विचार विमर्श करता है। साथ ही इसका हल निकालने की कोशिश भी किया जाता है। G-20 की बैठक से पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi ने तीन प्रमुख मुद्दों को उजागर किया। उन्होंने कहा कि G-20 के एक्शन प्लान से सतत विकास लक्ष्यों यानी ए जे ए एस जी डी पी में तेजी आएगी, जो भविष्य की दिशा को निर्धारित करेगा। अब सवाल ये कि G-20 की बैठक से भारत को क्या मिला? तीन प्रमुख चीजें हैं जिसे भारत के हित में कही जाती है कि पहला, दुनिया में भारत की छवि मजबूत होगी और दूसरा, निवेश आने की संभावनाएं भी बढ़ेगी। G-20 में शामिल देश दुनिया की अर्थव्यवस्था पर 75% की हिस्सेदारी रखते हैं। वजह इसमें शामिल अमेरिका, चीन और रूस जैसे देश हैं। G-20 की मीटिंग से भारत की कोशिश निवेश बढ़ाने की है। और तीसरा, दुनिया के देशों में नेतृत्व की धारणा बदलेगी और वर्तमान में मुख्य तौर पर अमेरिका और रूस चीन के नेतृत्वकर्ता के रूप में खुद को स्थापित करता रहा है, लेकिन G-20 की मीटिंग के जरिए भारत भी अब इस रेस में शामिल हो जाएगा। G-20 की बैठक के बाद सभी देश मिलकर एक संयुक्त बयान भी जारी करता है। इसी बयान से G-20 की मीटिंग की सफलता तय की जाती है। भारत के लिए यह एक बड़ी चुनौती है। अगर बड़े मुद्दों पर सभी सहयोगी सहमत नहीं होते हैं तो यह एक खटाई पड़ सकता है। जैसे पिछले साल इंडोनेशिया में G-20 Summit के बाद यूक्रेन और रूस को लेकर सहमति नहीं बनी थी, जिसके बाद इसे खटाई माना जा रहा था। जानकारों का कहना है कि अगर ऐसा होता है तो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में भारत की किरकिरी हो सकती है। लेकिन इस सब के बीच में अगली बाली में बैठक को लेकर भी जिक्र किया गया कि यूक्रेन मामले को अपना बयान जारी किया था और उस पर सहमति नहीं बनी। लेकिन जैसे ही इस बयान के जिक्र आए तो भारत के विदेश मंत्री ने कहा कि बाली बाली था और ये दिल्ली है। बाली की बात दिल्ली में ना हो, दिल्ली की बात और दिल्ली की तुलना बाली से न की जाए। अब देखते रहिए News Tak.